सब्सक्राइब कीजिए टेक्ना रिव्यू चैनल को और बेल आइकन को दबाईए हिंदी टेक्निकल वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए हो गैस कैसे आप लोग मैंना मभी शेख है और टेक्ना रिव्यू में आपका स्वागत है और गैस ओनर ने लॉंच कर दिया है ओनर 8X जिसमें आता है बहुत ही बढ़िया डिजाइन मेरे हिसाब से आज तक की ओनर की सबसे बढ़िया डिजाइन वाला फोन है ओनर 8X और नहीं सिर्फ डिजाइन बलके इसमें आता है बहुत ही बढ़िया हार्डवेर तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Honor 8X के बारे में, ये क्यों इतना ज़्यादा special एक phone है और इस phone में क्या-क्या problems है और क्या आपको Honor 8X लेना चाहिए इस price segment में दूसरे जो phones आता है उन सब को छोड़ के तो आज के इस वीडियो में आपकी सारी doubts clear हो जाएगी Honor 8X के बारे में तो वीडियो के इंदेख देखते लिए पर वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमरे इंस्ट्रग्राम को फॉलो कर लीजिए और यह जो phone है यह mid-range phone होने के बाद भी इसका जो built quality और डिजाइन यह बहुत ही प्रीमियम वाला है क्योंकि इसमें आपको मिल जाता है two-tone glass design और उसके साथ Honor की जो unique grating effect जो आपको मिल जाता है हर एक phone में वही आपको मिल जाता है Honor 8X में इसमें आपको मिल जाता है 5.5 screen to body ratio तो इस phone का जो screen है यह बहुत ही बढ़िया होने वाला है क्योंकि इसमें आपको मिल जाता है two modes पहला mode है eye comfort mode जिसको अगर आप enable करते तो phone के screen में जो blue light है वो कम हो जाता है और एक warmer tone जैसा आता है मतलब एक अच्छा viewing experience के लिए और दूसरा जो mode है वो है sunlight display जिसमें outdoor visibility ब बहुत ही बढ़िया है और इसमें ना ही सिर्फ screen या फिर design इसमें जो performance आपको मिलेगा honor की खुद की Kirin 710 से वह भी बहुत ही बढ़िया होने वाला है Kirin 710 को आप compare कर सकते Snapdragon 660 के साथ पर Snapdragon 660 के साथ आपको मिलता है Adreno 512 का GPU पर अगर आप compare करते Adreno 512 के साथ Honor 17 की GPU को तो मैं क जह सकता हो कि Kirin 710 की GPU उतना भी powerful नहीं है Adreno 512 की तरह पर इसमें आपको मिल जाता है GPU Turbo Technology जिससे आपकी gaming experience boost होता है और उसके साथ जब आप gaming करते तो phone उतना भी जाला गरम नहीं होता है तो यह एक technology या फिर यह एक feature है जो आपको Honor की phones में मिल जाता है पर एक बात जो आपको बहुत ही जल्दी हम expect कर सकते है कि हर एक games में GPU Turbo Technology support हो जाएगा तो Honor 8X के साथ आता है 3750 mh की बैटरी 3750 mh सुनने में कम हो सकता है पर ऐसी बात नहीं है क्यूंकि इस phone में जो CPU आता है वो है 12NM chipset जिसका मतलब है यह CPU जो है Kirin 710 यह बहुत ही battery efficient chipset है तो 3750 mh होने के बाद भ करें तो पीछे में आपको मिल जाता है dual rear cameras जिसमें आपको मिल जाता है primary 20 megapixel की camera और जो secondary depth sensing वाला camera है वो है 2 megapixel की और इसमें आपको मिल जाता है F1.8 की aperture और सामने की जो selfie camera है वो है 16 megapixel की तो camera मुझे लग रहा है कि बहुत ही बढ़िया होगा पर जो secondary rear camera है मेरे हिसाब से वह कुछ नहीं है ऐसा भी phone है जिसमें बहुत ही कम megapixel का camera आता है पर उसका photo quality और video quality बहुत ही बढ़ी आता है तो हम इस phone के साथ camera comparison करेंगे जिसमें आपको detail में पता चल जाएगा Honor 8X की camera quality तो इस phone की camera में आपको एक बहुत ही unique feature मिलता है जो इस price range के कोई भी phone में नहीं मिलता है वह है कि इस phone में आप super slow mo capture कर सकते हैं मतलब 480 frames per second में इस phone से आप super slow mo capture कर सकते हैं तो यह बहुत ही बढ़िया बात है Honor 8X की camera में जो आपको मिल जाता है तो Honor 8X में आपको मिल जाता है triple slot जिसका मतलब है आप dual SIM और SD card को simultaneously use कर सकते और इस phone में जो internal memory आता है उसके साथ आप expandable SD card को use कर सकते 400GB तक इसमें आपको मिलता है dual volte support मतलब 2G SIM card की 4G volte आप एक साथ simultaneously इस phone में use कर सकते और इसके साथ आता है face unlocking का options तो यह है सब कुछ Honor 8X के बारे में और ना भी बात कर लाते कि क्या क्या problems है इस phone में जो मेरे हिसाब से इस phone में होना चाहिए था तो पहली बात है इस phone की camera में आपको कोई 4K video recording का support नहीं मिलता है और आजकल हर एक phone में जो इस price range में आता है हर एक phone में आपको मिल जाता है 4K video recording का support तो मुझे ऐसा लग रहा है कि future updates में यह आ सकता है इस phone में और इसमें आपको कोई electronic image stabilization या फिर कोई भी तरह की stabilization का option नहीं मिलता है इसके camera में जो अगें मुझे लग रहा है कि future updates में यह आ सकता है Honor 8X में इसमें आपको कोई Gorilla Glass की protection मतलब Gorilla Glass protection हो सकता है पर Honor की तरह से उन्होंने कोई version mention नहीं किया है कि Gorilla Glass version कितना है ऐसा कुछ mention नहीं है और इसमें आपको USB Type-C support या फिर fast charging का support नहीं मिलता है क्योंके box के अंदर आपक बढ़िया premium design उसके साथ एक powerful CPU और बहुत ही बढ़िया एक camera और इसमें आता है 3 variants एक है 4GB RAM 64GB storage के साथ जिसका price है 14999 दूसरा है 6GB RAM 64GB storage के साथ जिसका price है 16999 और तीसरा जो variant है 6GB RAM और 128GB storage के साथ उसका price है 18999 अब यह question आता है कि क्या आपको ये phone लेना चाहिए तो मेरे हिसाब से हाँ आपको ये phone जरूर लेना चाहिए अगर आपकी budget है 15,000 रुपीस तो Honor 8X एक बहुत ही बढ़िया phone होने वाला है पर अगें इसी सेम price range में आपको मिल जाता है कुछ और phones जो आपको कुछ और चीज़े देगा जो Honor 8X में आपको नहीं मिलेगा जैसे Redmi Note 5 Pro आ जाता है इ उसके बाद Xiaomi Mi A2, Zenfone Max Pro M1 की 6GB variant और आखिर में आता है Realme 2 Pro तो ये सारा phones इस सेम price range में आता है और अगर आप देखते हैं इन सारे phones को अगर आप compare करते हैं तो आप देखेंगे किसी phone में आपको मिल जाता है premium design एक में आपको मिल जाएगा बहुत ही powerful CPU एक में आता है बहुत ह एक में आपको मिल जाएगा बहुत ही बढ़िया camera या फिर बहुत ही बढ़िया एक battery पर आपकी main priority क्या है एक phone में उसको देखके आपको select करना चाहिए कि कौन सा phone आपको लेना चाहिए पर Honor 8X के बारे में आपको क्या लगता है हमें ज़रूर बताए comment section में और यहीत आज का चैनल को subscribe कर लीजिए और इसके साथ हम इस वीडियो को end करते हैं और मिलते हैं अगले वीडियो में